हलो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं आपका चानल शेर बजार वित आयुश और दोस्तों इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं IEX के रिजल्ट्स के बारे में दोस्तों IEX के first quarter के numbers निकल के आ चुके हैं company के नतीजों को इस वीडियो में हम detail and assess करेंगे because IEX ऐसा stock रहता हुआ देखने को मिला है जहां पर आपने काफी गिरावट देखिए तो इस बागे numbers के इस प्रकार के निकल के आए हैं उसके उपर इस वीडियो में detail चर्चा करेंगे दूसरी बात क्या है कि company के दाए dividend की भी कोशना की गई है तो कितना dividend यहाप मिलता हुआ देखने को मिलने वाला है वो भी आपको बताऊंगा अब सबसे important question निकल के आता है कि यहाँ से 300 रुपे के journey स्टार्ट होगी या फिर 100 रुपे के journey तो बहुत important वीडियो अने वाला है वीडियो को पुरा दिखेगा फ्रेंच चानल से पहली बार अगर आप जुड़े हो चानल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपको यह वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को like करके आप जरूर जाईएगा दोस्तों IEX के numbers पर हम आ चुके हैं यह जो numbers है यह consolidated financial results है अब important क्या है कि जो भी figure है वो सब lakh में है तो मैं आपको करोड में convert करके बता दूँगा तो चलिए सबसे पहले बात करते है कंपनी के revenue के बारे में revenue from operation दोस्तों company का कितना आता हुआ देखने को मिला है कितना company दर्च किया है तो बात के दोस्तों आप revenue from operation की तो जो पिछले साल तक का company का revenue था वो आपको देखने को मिलेगा 9,102 lakh यहनी 91 करोड रुपीस का दोस्तों company का पिछले साल तक की earnings आपको रहती हुई revenue रहता हुआ देखने को मिला था लेकिन अगर quarter on quarter बात कर तो जो 112 करोड का revenue company ने पोस्ट किया था वो 98 करोड पर ही आपको आता हुआ देखने को मिल गया है तो performance तो definitely आपको देखने को मिलेगा in front of revenue quarter on quarter तो यहाँ पर decline ही आपको आता हुआ देखने को मिला है 102 करोड की जो total income थी वो पिछले साल की थी जो अगर आप देखेंगे करीबन 113 करोड पर आती भी देखने को मिल चुकी है यानि कह सकते हैं कि हां company के आपको 12 करोड के आसपास 12 से 11 करोड 11 करोड के आसपास अगर आप देखेंगे 9 करोड के आसपास company के जो revenue है total income है वो आपको बढ़ती हुई देखने को मिली है बट जो 128 करोड पिछले यहाँ पर quarter में company ने क्यूफोर में पेश करी थी वो आपको देखने को मिलेगा 113 करोड पर ही दर्ज होती हुई देखने को मिली है तो definitely total profit for the period की अगर बात करते हैं तो total profit for the period दोस्तों company का जो था पिछले साल तक company ने करीबन यहाँ पे 62 करोड रुपे का profit पेश किया था 62 करोड रुपीज का company का profit आपको पिछले साल आता हुआ देखने को मिला जो इस साल बढ़ते बढ़ते है 69 करोड रुपीज का हो गया 62 करो रुपीज का जो profit था दोस्तों वो आपको 69 करोड रुपीज पर ही आता हुआ देखने को मिला है तो company का profit साल आना तो आपको बढ़ता हुआ देखने को मिला है लेकिन जो बात कर रहा हूं में quarter on quarter वहाँ पर आपको decline आता हुआ देखने को मिला है company के profitability में quarter on quarter decline आता हुआ द मुनाफ़ा आ गया है और सालाना जो 62 करोड का मुनाफ़ा था वो बढ़के 69 करोड रुपीज का होता हुआ देखने को मिल गया है तो दिक्कत है कौटर न कौटर तो डिफिनिटल आपको पेश होती हुई देखने को मिल रही है बट सालाना कंपनी ठीक है पड़िया 70 था पिछले साल तक कितना था 0.70 बढ़के 0.77 हो गया है लेकिन जो EPS करीबन 0.99 का था वो 0.77 ही आ गया है तो EPS में अगर आप दिखेंगे तो यहां पर साफ बात है सालाना बड़ोत रही है सालाना क्योंकि कंपनी का प्रॉफिट बढ़ा है क्योंकि कंपनी का प्रॉफि कितना दिविडेंट यह भी आप जान लीजिए तो दोस्तों जो बेसिक डिविडेंट आपको पहले वाले ही मिलता हुआ देखने को मिल रहा है तो इसकी जो रिकॉर्ड डेट है अब उसको जारी कर दिया गयारिकॉर्ट देट फार फाइनल डिविडेंट जो पिछले साल क आपके पास अब आता हुआ देखने को मिल जाएगा काफी लोगे एक डाउट आ रहे थे कि डिवीडेंट अभी तक हमको नहीं मिला जो कंपनी ने अनॉंस्मेंट किया था तो जो एक रुपे का डिवीडेंट या पर कंपनी ने कोशित किया था उसकी जो डेट है वो बारह अ वज़र क्या है और अब शियर मंडे को किस चाल चलता हुआ देखने को मिलेगा यह बेहर जाना ज़रूरी है तो चलिए इसके उप्पर बात करता है आई-एक्स का शियर लास्ट एक महीने में करीबन 10% गिरा है लास्ट फाइव डेज में 4% गिरा है छे महीने में 31% गिरा है और शाल की शुरुआत से करीबन शियर ने यहापे 38.65% की फॉल दिखा दिये आई-एक्स एक ऐसा स्टॉक रहता हुआ देखने को मिला है जहाँ पे इन्वेस्टर्स ने अब बहुत ज़्यादा पेन ले लिया है वो आपको देखने को मिलेगा अब बहुत दूर रह चुका है लेकिन बावन अफ्तों का जो लोग 128 का वो आप काफी नजदीग दिखता है सी आई एक से कैसी कंपनी जिसके बारे में कहा गया कि मोनोपॉली है बहुत बढ़िया करते भी देखने को मिलेगी बढ़िया किया भी इन टर्मस अगर आप ओवराल रिटर्न देखेंगे तो करीबन 203% के रिटर्न देखें गई है एक अभी माक्स रिटर्न अगर आप दि सिच्वेशन जो थी वो ऐसी पलटी कि शियर के अंदर आपको देखने को मिलेगा सिर्क गिरावट बचती हुई देखने को मिली ऐसा हुआ क्या यह आपको सबसे परहे समझना बहुत इंपॉर्टन तो देखेंगे आई-एक्स अगर आप देखेंगे जिस प्रका का काम करत बहुत इंपॉर्टन है 130 करोड का जो रिविद्यू है वो 128 करोड का आ गया सेप्टेमबर में 122 करोड का रिविद्यू था वो मास तक सिफ 128 करोड बन गया आज अगर आप देखेंगे का रिविद्यू करीवन 88 करोड रुपीज की माफ़े जो प्रॉफिट है वो अगर ग्रोथ नहीं दिखा पा रही है और वो भी एक continuous quarters के अंदर यानि ऐसा नहीं कि देखे एक quarter में चलता है दो quarter में भी चलता है बट उसके बाद अगर दोस्तों लगातार company की वही situation बनी रहे कोई growth आपको देखने को ना मिले company के business के अंदर तो वो अपने आप में एक संकेत होता है और यह कह सकते हैं कि definitely investment जिनों ने भी किया है वो उपरी level पर फसे हुए है नीचे में तो बहुत कम लोग फसे हुए होंगे लेकिन उपरी level में क्योंकि stock आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर काफी बड़ा चला था company announcement किया था bonus split जो भी होता हुआ देखने को मिला but उसक जो भी है जो काम करना है या फिर stock को increase करना है तो growth आपको दिखानी पड़ेगी अगर आप लगाता decline दिखाते हुए देखने को मिलेंगे तो investors फिर पैसे यहाँ पर कैसे लगा है और कह सकते कि monopoly जो यहाँ पर है वो अब दिखती हुई दिखने को नहीं मिल रही है में इसला यही रही कि अभी definitely कोई fresh investment ना करे यहाँ पर company के तरफ से announcement आनी चीए अब जो announcement है वो definitely हमको समझने पड़ेगी कि company ऐसा क्यों नहीं कर पा रही है तो वह बहुत important है management की commentary जिसको हम कहते हैं तो friends इस वीडियो में इतना ही था hopes वीडियो बढ़िया लगा होगा आपका क्या मन आई ix के stop पे जरूर बताईएगा thank you friends watching इस वीडियो